नमस्ते दोस्तों, चलिए आपको ले चलते हैं हिंदी साहित्य के संसार में। आज सुनिए सुनीता जैन जी की लिखी हुई कहानी बाट। तो शुरू करते हैं कहानी बाट। धूप उसकी चटाई पर आ गई थी। लेटे लेटे उसे लगा कि उसका बदन बहुत तप गया है। सरला कलफ लगी साड़ी में सर सर करती पास से गई तो उसने आंखें खोली। उठती सी बोली, बहू देखना मुझे बुखार तो नहीं है? सरला बिना रुके रसोई में चली गई, वहीं से आवाज़ दी, शीलू थर्मामीटर लाना जरा। सरला का स्वर सदा की ही तरह तीखा था। उसे लगा कड़ुआ भी हो गया है। उसे मालूम था कि शीलू खेल छोड़कर नहीं आएगी, न सरला। न सही, वो फिर चटाई पर सिमट कर लेट गई। न सही, शरीर जाने कैसा हो रहा था, अंदर ही अंदर ठंडा, ऊपर से तपा सुलगा। ऐसा ही तो मौसम था उन दिनों, ऐसा ही। चटाई पर उसने अपने आप को ढीला छोड़ दिया। सरला फिर सर सर कर बिना रुके पास से गुजर गई, पर उसने उधर से मन फेर लिया। कैसा बुखार री? बुखार तो किसना से था, बच्चों पर क्या जाना क्या चाहना। उसे बुखारी तो था उस दिन, जिस दिन वो ब्याहली ससुराल आई थी। हरी सिल्क का लहंगा पहने, जिस पर उसकी दादी ने हफ्तों बैठकर गोटा ठप्पा टाँका था, और सुर्ख लाल ओढ़ना ओढ़े सलमे से मढ़ा जो उसे मामा दे गए थे। सुबह से मुंह दिखाई कराते कराते वो थक गई थी। दो रात से सोई नहीं थी, बैठे बैठे वहीं सो गई। छोटी ननद जब उसे सोता देखकर खिल खिल हंसने लगी तब भी वो जागी नहीं। हार कर ननद ने हिलाया डुलाया, ओरी भाभी उठ जा, अभी तो और औरतें आएंगी तुझे देखने। उसका जी किया था नहीं उठे, वहीं पसर कर सोए। फिर इधर उधर देख कर वो उठ खड़ी हुई थी। ननद भी खूब तेज थी, झट समझ गई। ओढ़ना ठीक से उड़ाती हुई बोली, गुसल खाने चलोगी क्या? और उसने हल्का सा सिर हिला दिया था। औरतें इधर उधर व्यस्त थीं। गलियारे में होती वे दोनों कमरे के पीछे बने स्नान गृह तक आ गई थीं। अंदर मोरी है कहकर ननद ने दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया था। जब वो बाहर आई तो गलियारा खाली था। कहाँ गई? उसे तो घर का कमरों का रास्ता नहीं आता था। घूंघट माथे से सरकाया, इधर उधर देखती गलियारे में चली आई। अरे सामने तो वो खड़ा था, वही तो उसका बन्ना। शादी की शेरवानी उसने अभी उतारी नहीं थी, दोपहर की धूप में झलमल कर रही थी। उसे तो घूंघट की सुध ही नहीं आई। सुध तब आई जब वही बोला, गुणमाला। इन्हें तो मेरा नाम भी मालूम है। वो बहुत चक देखती ही रह गई। गुणमाला गुणमाला, कैसा संगीत था रे, निरा संगीत। उसे तो सब गुणों गुणों कहकर पुकारते थे। गुणमाला उसके भी मुंह पर आया था, कह दे।
हाँ हाँ गुड़माला, पर कहते नहीं बना। वो अपने गले में पड़ी चार तोले की चेन खोल रहा था, खोलकर उसके हाथ में धर दी थी। ये रख, पहन ले। ननद आ गई तभी तभी घूंघट खींच लिया था गुणमाला ने, माला छुपा ली थी। पहली पहली चोरी की थी जैसे जैसे आग ही लग गई थी बदन में किसना किसना किसना। अपने बनने का नाम रटते रटते वो शाम तक एकदम तप गई थी। सास ने छूकर देखा, इसे तो भड़क हो गई है, वो बोली। बहू को भड़क हो गई? भड़क हो गई, ये बात घर भर में फैल गई। कंबल आया, वो लेट गई, जरा भी प्रतिवाद नहीं किया, आंख बंद कर पड़ी रही। वही किमख्वाब की शेरवानी आंखों में कौंधती रही। ननदें घेरा डालकर बैठ गईं। एक भागती आई और दोहरी होकर बोली, सुनो सुनो, किशन भैया अम्मा से रुपए मांग रहे थे। अम्मा ने पूछा कि क्या करेगा तो बोले कि डॉक्टर के पास जाऊंगा। अम्मा ने कहा कि कोई ज़रूरत नहीं, बहू सुबह तक ठीक हो जाएगी। ननदें लोट पोट कर गठरी हो गईं। वो कंबल में छिपी रही, होंठ काटती। कितने बरस की थी? बारह बरस की। और फिर सन्नाटा। नंदे चुप। दरवाजे पर वो खड़ा था, हाथ में डॉक्टर का बैग लिए और डॉक्टर उसके मुंह से कंबल उठा रहा था। डॉक्टर गया तो ननदें लौटी। तब तक कंबल उसने दूर फेंक दिया था, ओढ़ना संवार कर ओढ़ लिया था। क्यों जीजी, आज रतजगा नहीं है क्या? उसने मटक कर पूछा था। पर भाभी डॉक्टर। अरे डॉक्टर का मैं क्या करूँगी बीबी, मैं तो देखूँ थी तुम्हारे बीरे में कितना दर्द है। रुपया कहाँ से पाए उनने? किसी दोस्त से, नंदों ने बताया। फिर तो बस वो नाच उठी थी। रात भी छमाछम नाचती रही। बड़े बूढ़ों में समा बंध गया। कहीं तो होगा वो भी, देखता होगा छिप विप के। रात भर ढोलक पर गाती रही और घूमती रही थी, कुम्हार के चाक सी अबेर तक। वही माला गले में छुपा कर पहने, डोर जो थी प्रीत की, पक्की पक्की। मारी, वो मैके लौटते समय सास के गले लिपट कर बोली थी, मुझे ये घर अच्छा लगता है। सास ने चुमकारा था, मेरा भी तो मन मोह लिया है तूने, जल्दी ही गौना करवाऊंगी, अब घर तेरे बिना नहीं सजने का बहू। जल्दी बुलाना री, जल्दी। वो अपने पीहर की अमराई में भूली भूली फिरती, कोई तांगा रुकता दूर से तो उसे सातवें के पाठ्यक्रम में पढ़ी रत्नावली और तुलसीदास की कहानी याद आ जाती। मेरा किसना भी भाग आया अगर। नहीं नहीं, बड़ी ठिठोली होगी, वो मर्द बच्चा है, पीछे पीछे नहीं आने का। तांगा चल देता, कोई भी उसकी हवेली की तरफ नहीं आता तो उसका जी छोटा छोटा हो जाता। गर्मी गई, सर्दी गई, होली आ गई। तन बढ़नी चीज बढ़ चला टूट टूट कर। माँ और दादी रोज़ दोपहर में गौने में दिए जाने वाले सामान को गिनने बांधने लगीं। नहीं बंधता था तो उसका मन नहीं बंधता था। पखेरू सा फड़फड़ाता फिरता, गुड़माला गुड़माला।
गुणमाला बाबा आंगन से पुकार रहे थे, उठ रही गुणों बिटिया। देखते ही देखते गौने का सामान लद गया तांगों में। बदहवास सी वो विदा भी हो गई, क्योंकि उसकी सास का बुलावा आया था, जल्दी भेजो। पर स्वयं सास ही उसके पहुंचने से पहले चली गई, राम जी धोरे। बहू के लौटने तक भी नहीं रुकी। स्वागत में उसे बंधनवार नहीं मिले, हाहाकार मिली। दो ही दिन में वो बहू से बड़ी हो गई। कहीं ननदों को लिपटाया, कहीं रसोई संभाली, हथेली की मेहंदी फीकी पड़ गई, चोटी का समय न रहा। किसना भी खो गया जैसे, याद न आया भीड़ भाड़ में। वो आया जब माँ को बीस दिन हो गए, मेहमान सब चले गए थे। छोटी बिन ब्याही ननद बिमला उधर ससुर के कमरे में सो रही थी। रसोई के पास वाले कमरे में माँ के ही पलंग पर वो स्वयं दिन भर के श्रम से लस्त पड़ी थी। गुड़माला, वो अंधेरे में उसे टटोल रहा था। तू तो है ना, तू तो नहीं जाएगी ना, माँ तो धोखा दे गई। नहीं, कभी नहीं। वो झट से उठ बैठी थी। देख लीजो, मैं नहीं जाऊंगी, कभी नहीं। खूब रोए थे दोनों, खूब। जब तक किसना की हिचकी रुक नहीं गई, रुकी तो छाती चौड़ाने लगी आप ही आप, और वो उसी में समा गई, पूरी की पूरी। मैं अब पढ़ने नहीं जाऊंगा, अगले दिन वो बोला था। क्यों? शर्म लगती है ना? शर्म का क्या काम किया है कुछ? उसने छेड़ा था। वो स्कूल गया ही नहीं, दसवीं की तैयारी रखी रह गई, दुकान जाने लगा। बापू भी नहीं बोले। दुकान उसे चटपट संभलवा खुद बिमला के ब्याह की तैयारी में लग गए थे। वो दिन भर घर पर और किशन दुकान पर तेजी तेजी से काम करते, जैसे तेजी से काम करने से रात जल्दी हो जाएगी, फिर उसकी छाती चौड़ाएगी, फिर वो उसमें समा जाएगी। विमला जब तक ससुराल गई, ये वीरेन तो आ गया था। वीरेन के दो बरस पीछे गीता। गीता को गोदी खिलाते बापू एक दिन नहीं रहे, तो फिर उसने रात में वैसे ही उसे टटोला था। ये कैसा विधान है गुणिया, तू आई तो माँ गई, वीरो आया तो विमला, और छोटी के आते ही बाबू गए। ना ना, मन छोटा नहीं करते जी, मैं तो यहीं हूँ ना, देख लीजो। और एक दिन उसने कहा था, जानते हो कभी कभी कैसा लगता है, जैसे घना जंगल है, भाएं भाएं करता, और एक गोल पट्टे पर मैं बड़ी तेज घूम रही हूँ। एक गोल घूमने वाले पट्टे पर तुम भी बड़ी तेज घूम रहे हो। फिर जैसे ही मेरा पटड़ा तुम्हारे पटड़े के पास आया, मैंने अपना छोड़ दिया, अब तुम पकड़े राखी हो। तीसरे बच्चे के बाद उसका पाँव रपट गया, तो न बच्चा रहा न शरीर ही काम का। बहुत बहुत दिनों तक वो बीमार रहने लगी, उसका ही कलेजा कलप गया था। तू तो पगली है री गुड़िया, ये कोई तृष्णा है क्या छिन छिन की? मेरा गात तो तुझे देख के ही तृप्त हो जाता है कि नहीं? किसना ने उसे समझाया था। तो भी तो भी उसका जी हुमक हुमक आया। बड़े गहरे बोए होंगे जी किसी जन्म में जो ऐसा मरद पाया।
एक बार सामना भी तो कर बैठी थी वो उसका, बस एक ही बार। उसे भी तो कितनी जिद हो गई थी। नहीं माना तो नहीं माना, ना। तेरी ये बात नहीं मानने का। बीरा तो शहर पढ़ने जाएगा ज़रूर, ये बात मेरी पूरी होकर रहेगी। फालतू की जिद है जी, परमात्मा की कृपा कुल एक तो बेटा है। अपने साथ उठाओ बिठाओ, कौन घड़ी के लिए संतान होती है? परदेश भेजोगे, क्या लक्षण सीखे, क्या ना सीखे? तुम्हारे ही काम ना आया, बुढ़ापे में हाथ ना बटाया तो क्या मैंने जना, क्या तुमने पाया? अरे तो अपनी खातिर इसके पैर काट दूं? वक्त को देख, गांव कस्बे में क्या रखा है? शहरी होगा तो शहर में नौकरी पाएगा, कुछ बनेगा। दुकान तो मैं चला ही रहा हूँ। दुकान चलती रही थी, वीरा शहर पढ़ता रहा था। वो अपनी चटाई पर पड़ी पड़ी तड़प गई। बहुत जोर की प्यास लगी थी, होंठ पपड़ाया पड़ा था, कोहनी को जमीन पर टिका उठंग सी हुई। कुछ देर घर के सन्नाटे को सुनती रही। क्या वक्त होगा? वो स्वयं से बोली। दो तीन बजे होंगे। सरला ताश खेलने गई होगी पास वाले घर में, शीलू स्कूल, वीरेन की तो कचहरी मुवक्किलों से ही जान नहीं छूटती। उठकर रसोई तक आई। दरवाजे के निकट उसे बहुत जोर का चक्कर आ गया। सारा धौला धौला फिर काला हो गया। वो वहीं खड़ी हो गई दीवार पकड़कर। सरला उसके लिए थाली से ढककर खाना रख गई थी। रसोई में ठंडा खाना देखकर उसका कलेजा मुंह में भर आया। ऐसे खाने हो गए हैं सासुओं के जी, ऐसे बहुओं के खिलाने। उमड़ती रुलाई रोक कर उसने पानी का गिलास भरा, पिया। दो ही घूंट में देह चिथराई सी हो गई। गिलास रखकर वो किवाड़ से टिककर बैठ गई। सिर लट्टू सा गोल घूम रहा था, तेज तेज तेज। उसने हाथ हवा में फेंके। उसे बुरे बुरे सपने आने शुरू हो गए थे। अब नहीं रुकने के ये, नहीं रुकने के। वो सपना ही देख रही है, जागे जागे। किसना दुकान जा रहा है, वो छतरी लाई है। कैसे बुढ़ाने लगे हो, सिर में सफ़ेदी आ गई। वीरे को बुला क्यों नहीं लेते? पढ़ाई छुड़वा दें उसकी, वकालत का डेढ़ ही साल तो बाकी है। पर तुम्हें हुआ क्या है, मेरा जी बैठा जाता है। कुछ नहीं गुड़िया, जरा पेट में जलन रहती है, मुंह भी कड़ुआ कड़ुआ। वैद्य जी को दिखा लूँगा, तू चिंता ना कर। पक्का? पक्का। किसना दुकान से आया है, रात काफ़ी बीत गई है, वो दूध लाई है। देर कर दी, मुनीम का हिसाब देखना था, तू तो बैठी रही होगी। कहने को होती है तुम्हारे लिए कब बैठी नहीं रहती, पर नहीं कहती। दूध पीते पीते किसना धरती पर लौटने लगा है, पेट को कस के पकड़े है, चीखा है, मुंह और नाक से छर्र छर्र खून बह गया है। ओरे मेरे राम, ये क्या गजब हो गया। वो पटड़े से छूटकर अधर में गिरी जा रही है। कुछ ही घंटे में शरीर फूल गया है। लोग कह रहे हैं अच्छा लड़का शहर पढ़ाया किशन चंद ने, अंत समय कंधा भी ना दे पाया। रसोई घर की दीवार पकड़ पकड़ कर वो उठी। सिर का लट्टू घूमे जा रहा है, रुकता नहीं है। वहीं धरती पर फैल गई है वो, चटाई तक नहीं पहुंच पाई। दृश्य नाच रहे हैं आंखों में, आंखों में पानी भरा जा रहा है।
वीरेन आया है, पिता के मरने के पाँच दिन पीछे। फिर पढ़ने चला गया, फिर आया है, कहता है दुकान के अट्ठाईस हज़ार रुपये मिल रहे हैं, मुनीम जी मांग रहे हैं, भेज देता हूँ, कौन चलाएगा? हाँ, कौन चलाएगा? दुकान तो बड़े बूढ़ों की खोली हुई थी, पुश्तों से चल रही थी, पर अब कौन चलाएगा? वीरा फिर आया है, साथ में नायलॉन की झकझक साड़ी और ऊंची एड़ी के सैंडल पहने एक लड़की है। कहता है, बहू है तेरी, हमने कचहरी में शादी करवा ली। कचहरी में तो अपराधी जाते हैं, शादी भी होती है। बहू के हाथ में अपनी माँ के घर का पुराना हार रखती है। बहू के लिए ही तो बचा के रखा था। गीता को तो उसके बापू ब्याह ही गए थे। हार की बनावट देखकर बहू का मुंह कठोर सा होता है, पर हाथ में वजन तोल आंखें चमकती हैं। कुलशील नहीं होता रे क्या शहर में? वो किसना के गले की चेन को पल्ले से छुपा लेती है, जाने किस भय से। वीरा अब के अकेला आया है। अकेला क्यों? तुझे लेने आया हूँ माँ, सरला ने बुलाया है। नहीं बेटा, मैं उनका द्वार छोड़ के कैसे जाऊंगी? चल भी माँ, बार बार आना पड़ता है, तेरी चिंता रहती है। तेरा पोता भी होने वाला है, उसे कौन देखेगा? सच? पहले क्यों नहीं बताया? कब होगा? वीरा खड़ा है, उसे कागज़ दे रहा है। गांव का घर बेच दिया है माँ, तेरे दस्तखत होंगे। शहर में घर बनवा लेते हैं, तू ठाठ से रही हो। पर मैंने तो कहा था कभी नहीं जाऊंगी, कभी नहीं। ला बहू, मैं साग छौंक दूं, वो कहती है। नहीं, तुम्हारे काम करने की उम्र नहीं है, अब तुम बैठो। उसे लगता है बहू कह रही है तुम दखल मत दो। रजाई में तागे डाल दूं? नहीं, यहाँ मशीनों पर डलते हैं, तुम आराम करो। वो बैठ गई है, बैठती जाती है। आराम, जीव का जन्म तो काम के लिए होता है, हाथ नहीं हिलाएगा तो अन्न कैसे पचाएगा? दिन भर खाली खाली पहाड़ सा दिन, बेमन बेकाम बेकार। सरला के मिलने जुलने वाले उसे देखकर कतराए से हो जाते हैं। उसे लगता है वो कोई मैली सी गठरी है। सूनी सूनी आंखों से छज्जे में बैठी मोटर तांगों का शोर सुनती है। शहर में तो मौसम भी नहीं बदलते, सुबह दोपहर ही नहीं होते हैं जैसे। पोती भी दूर दूर से देखती है, ठीक अपनी माँ की तरह। दादी के पहनावे पर नाक से कोड़ती है, आया के साथ खेलती है। गीता है क्या? हाँ गीता है, मिलने आई थी, भरतार भी साथ है, अब जा रही है। गीता रोती है, ये तूने क्या किया माँ, हमें अनाथ कर दिया। इस घर में कैसे खाएं, कैसे बैठें, कैसे तुझे बचाएं? कहाँ आन पड़ी हरी अपना द्वार देश छोड़कर। भैया अच्छा शहर को पढ़ने आया, तू तो हंस रहा ना कौआ। मत रो बेटी, एक यही बात उन्होंने मेरी नहीं मानी। तभी तो अपना परलोक और तेरा इहलोक बिगाड़ गए बापू। ना ना ना, ऐसा ना कह। बड़े प्रेमी पुरुष थे वे तो, गैरों के कंधे चढ़कर चले गए, पर संतान के पाँव नहीं काटे। ना बेटी, उन्हें कुछ ना कहना, मैं ही तो छोड़ आई उनकी देहरी। वे तो शहर में याद आते भी सकुचाते हैं, सपनों में भी नहीं दिखते। तू जा रही है क्या? अब तेरे से मिलना नहीं होगा। मेरा जी कहता है ले ये चेन ले जा, तेरे तो सारे तीज त्योहार नेक बिन दिए ही रह गए।
नहीं माँ, चेन मत दे, तेरा गला सूना देख कर वो समझ जाएगी कि तूने मेरे को दी होगी, क्या पता तुझसे क्या बैर बांध ले। मार ही तो देगी, मार लेने दे, क्या रखा है तन में, ढाई सेर हड्डी, सब तो इन्हें परस गया बाकी का। ले ले बेटी, तेरे बापू की थी, तेरे गात पे तो रस्सी सी बलती है दिन रात, तू रख ले लाडो। पकड़े राखियो जी, अब तुम पकड़े राखियो, प्रीत की डोर है पक्की पक्की। माँ आंखें खोल, मैं हूँ बीरेन, तुझे तो बुखार है। नहीं बेटे, काहे का बुखार है माँ, डॉक्टर को बुलाता हूँ। डॉक्टर का मैं क्या करूँगी, होने दे बुखार, अब कुछ होगा तभी तो कुछ होगा, इतने दिन तो हो लिए बाट देखते। अभी आप सुन रहे थे सुनीता जैन जी की लिखी हुई एक बेहद हृदय स्पर्शी कहानी बाट। निशब्द हूँ इस मर्म स्पर्शी कहानी के बारे में कुछ भी कहने के लिए। आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।